UPSC CURRENT AFFAIRS programme में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विश्वजीत। हम चर्चा करेंगे हाल ही में सुर्खियों में आई बाघ जनगणना 2023 के बारे में। 9 अप्रैल 2023 को कर्नाटक में प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत में बाघ अनुमानों के नवीनतम आंकड़े जारी किए हैं। प्रधानमंत्री द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2022 तक भारत में बाघों की संख्या तीन हज़ार एक सौ सड़सठ दर्ज की गई। नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि देश में पिछले दो दशकों में बाघों की संख्या लगभग दोगुनी हो गई है। एक अप्रैल 1973 को बड़ी बिल्ली की घटती आबादी को रोकने के लिए शुरू किए गए प्रमुख संरक्षण कार्यक्रम प्रोजेक्ट टाइगर ने हाल ही में अपने 50 वर्ष सफलतापूर्वक पूरे किए हैं। आंकड़ों के अनुसार भारत में वर्ष 2018 में बाघों की संख्या 2967 थी, जो वर्ष 2022 में बढ़कर 3167 हो गई है। प्रोजेक्ट टाइगर भारत में किसी भी जानवर को सुरक्षा और संरक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से शुरू की गई अपनी तरह की पहली महत्वपूर्ण संरक्षण योजना है। प्रोजेक्ट टाइगर की पचासवीं वर्षगांठ के अवसर पर कर्नाटक में बोलते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि प्रोजेक्ट टाइगर की सफलता न केवल भारत के लिए बल्कि दुनिया के लिए भी गर्व की बात है। प्रधानमंत्री ने इस दौरान पारिस्थितिकी तंत्र में एक महत्वपूर्ण प्रजाति बाघ के भारतीय संस्कृति और परंपरा का एक अभिन्न अंग होने का भी उल्लेख किया। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस यानी आईबीसीए का भी शुभारंभ किया और साथ ही टाइगर रिजर्व के प्रबंधन प्रभावी मूल्यांकन के पांचवें चक्र की सारांश रिपोर्ट भी जारी की। आईबीसीए को भारत के प्रस्ताव पर बड़ी बिल्लियों के लिए वैश्विक गठबंधन के रूप में शुरू किया गया है। आईबीसीए सात बड़ी बिल्लियों यानी बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, पूमा, जगुआर और चीता के संरक्षण की दिशा में काम करेगा। आईबीसीए की सदस्यता बड़ी बिल्लियों के प्राकृतिक आवास वाले संतानवे रेंज देशों के लिए खुली होगी। हालांकि अन्य इच्छुक देश और अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी इसमें शामिल हो सकते हैं। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस यानी आईबीसीए गठबंधन बड़ी बिल्लियों के संरक्षण के लिए सदस्य देशों के बीच क्षमता निर्माण, संसाधन भंडार, अनुसंधान और विकास के साथ-साथ बेंचमार्क प्रथाओं के आदान-प्रदान पर भी जोर देगा। आईबीसी के लिए भारत द्वारा 100 मिलियन डॉलर के निवेश का भी प्रस्ताव किया गया है। एनटीसीए यानी national tiger conservation authority project tiger से संबंधित शीर्ष निकाय है। एनटीसीए का गठन दिसंबर 2005 में किया गया था। एनटीसीए बाघ संरक्षण से संबंधित पारिस्थितिक और प्रशासनिक मुद्दों को संबोधित करता है।